ठीक है, चलो बच्चों एक टॉपिक हम लोग का प्रोबेबिलिटी में, ऑनलाइन वालों आवाज़ सही आ रही है आप लोगों को, दिख सही रहा है?
Yes sir. थोड़ा सा उसकी लेंस साफ कर दीजिए, थोड़ा सा ब्लर है, सॉरी।
लेंस साफ कर दें, चलिए लेंस साफ करके देख लेते हैं भाई अभी।
यस सर, अभी ठीक। Thank you.
ठीक है, चलिए देखो हम लोग ने बेस थ्योरम तक प्रोबेबिलिटी में पढ़ चुके हैं। आगे इसका एक और पार्ट है, प्रोबेबिलिटी को एक और तरीके से दिखाया जाता है, वो तरीका होता है रैंडम वेरिएबल का। अब रैंडम का मतलब तो होता है कुछ भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, रैंडम वेरिएबल मतलब आप कोई भी वेरिएबल सिलेक्ट कर सकते हैं रैंडमली। अब इसका एग्जाम्पल समझिए, जैसे class tenth, class eleventh, class twelfth, इनमें कुछ बच्चे पढ़ते हैं। सपोज कर लिया क्लास ट्वेल्थ में जो है हमारे पास टेन बच्चे पढ़ते हैं, तो मैंने उनको रैंडम वेरिएबल दे दिया वन, यानी क्लास ट्वेल्थ वालों का रैंडम वेरिएबल क्या है वन, और क्लास इलेवेंथ वालों को मैंने रैंडम वेरिएबल दे दिया टू, और क्लास टेंथ वालों को मैंने रैंडम वेरिएबल दे दिया थ्री। तो अब मैं अगर कहूँगा रैंडम वेरिएबल वन वाले हाथ उठाएँ तो सारे क्लास ट्वेल्थ वाले हाथ उठा देंगे। समझ में आ गई बात? तो इसी तरह से हमें रैंडम वेरिएबल दे देना है प्रोबेबिलिटी को। अब वो कैसे होगा उसको देखते हैं कि एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने एक कॉइन को दो बार टॉस किया, तो पहली बार टॉस किया तो हेड टेल आएगा, एक बार आपने और टॉस कर दिया तो हेड टेल आ जाएगा, ऐसे बन जाएगा। तो टोटल आउटकम जो होंगे वो क्या होंगे, एच एच, एच टी हो जाएँगे, टी एच हो जाएँगे और टी टी हो जाएँगे। अब आपसे कहा जाता है कि find the probability of getting at least one head, getting head, getting no head, getting two tail, getting one tail. इस तरह के सवाल हमने बहुत सारे किए हैं, अभी भी वही करने जा रहे हैं, लेकिन अब उसको करने का तरीका रैंडम वेरिएबल की अप्रोच है। कैसे करेंगे देखिए, मैंने आपसे कहा कि हेड वाले की प्रोबेबिलिटी क्या होगी वो बताइए मुझे, ठीक। तो अभी आप देखेंगे तो हेड यहाँ भी है, हेड यहाँ भी है, हेड यहाँ भी है, यानी आप कहेंगे कि थ्री बाई फोर हेड की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी, उसमें एक हेड भी है और दो हेड भी है, है ना, यही मैंने आपसे पूछा है। अब आप देखिए, अगर मैं एक रैंडम वेरिएबल सेलेक्ट करता हूं जीरो, तो यहां पर x बराबर जीरो एक रैंडम वेरिएबल है, इसी तरह x बराबर वन एक रैंडम वेरिएबल है, x बराबर टू एक रैंडम वेरिएबल है। मैंने x बराबर जीरो तब दिया जब कोई हेड नहीं आया, नो हेड के लिए मैंने रैंडम वेरिएबल क्या दिया, जीरो। इसका मतलब क्या है कि मैं बात किसकी कर रहा हूं, दोनों टेल की। फिर वन मैंने वेरिएबल लिया जब एक हेड आया, इसका मतलब मैं बात किसकी कर रहा हूं, हाँ, हेड टेल की और टेल हेड की। और फिर मैंने रैंडम वेरिएबल टू लिया, यानी कि दो हेड आए, यानी कि मैं बात किसकी कर रहा हूं। तो ये तो हो गया रैंडम वेरिएबल का कॉन्सेप्ट कि जो हमारे ये आउटकम है इनको इस तरह से लिख देना।
हर बार
हाँ नहीं, हर बार वो तो सवाल के हिसाब से, अगर उसमें ज़ीरो बनेगा तभी ज़ीरो लोगे, है ना। मान लो ये कॉइन ऐसे होते कि इसमें टेल आता ही नहीं, दोनों बोथ साइड हेड वाले होते तो ज़ीरो थोड़ी होता। ऐसे भी तो सवाल है हमारे में, इसमें बोथ साइड हेड होता है, है ना। हाँ, बाइस्ड कॉइन जो होते हैं तो उसमें फिर ज़ीरो वाला नहीं होता। चलिए अब इनकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है। इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी भाई बताइए, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाई फोर, नहीं टेल टेल आने की वन बाई फोर हो गई। इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? आप कहेंगे टू बाई फोर। मैं कहूँगा इसको तो मैंने लिख दिया ऐसे ही कि इसकी प्रोबेबिलिटी हो गई पी एक्स बराबर जीरो की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई वन बाई फोर, और पी एक्स बराबर जीरो की प्रोबेबिलिटी क्या हो गई, sorry x is equal to one की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, आप कहेंगे टू बाई फोर, है ना। मैं कहूँगा कि इसकी probability one by four plus इसकी प्रोबेबिलिटी वन बाई फोर, और दोनों को ऐड करेंगे तो आने वही वाला है टू बाई फोर यानी कि वन बाई टू। मैंने इसको अलग अलग इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ पर दो है, बस कहने का मतलब ये है। और एक्स इक्वल टू टू यानी दोनों हेड हो जाए तो इसकी प्रोबेबिलिटी भी क्या होगी वन बाई फोर। तो probability of x is equal to two will be one by four. इतना आप लोगों को समझ में आया भी? तो कोई दिक्कत ही नहीं, एकदम आसान है। अब इसकी एक टेबल बनाई जाती है, रैंडम वेरिएबल की एक टेबल बनाते हैं हम लोग। यहां पर हमने x को वैल्यू देना है तो x बराबर जीरो, x बराबर वन और x is equal to two, और नीचे इनकी प्रोबेबिलिटी। तो x बराबर जीरो की प्रोबेबिलिटी कितनी है वन बाई फोर, x बराबर वन की प्रोबेबिलिटी कितनी है वन बाई टू, और x बराबर टू की प्रोबेबिलिटी कितनी है वन बाई फोर। यहाँ पर और ऐड कर सकते हैं आप, यहाँ x लिख दीजिए तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और यहाँ पर हम पी एक्स लिख देंगे कि इस रैंडम वेरिएबल की प्रोबेबिलिटी। पहला पार्ट तो इसमें इतना है जो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। आप इन प्रोबेबिलिटी का सम देखिए जरा कितना है, वन, देखो one by four plus one by two plus one, हमेशा ऐसा ही होगा, हमेशा ऐसा होगा। ये जितने भी पी एक्स हैं इनका सम कितना होने वाला है, वन होने वाला है। चाहे P x zero, P x one, P x two जितने भी होंगे उनका सम कितना होने वाला है, वन होने वाला है। इस बात को ध्यान रखिएगा, इतना नोट करिए पहले जल्दी से सब लोग। हो गया। इसमें चेक करना है जो Probability Distribution की टेबल दी है वो करेक्ट है या नहीं करेक्ट है। तो इसमें उन्होंने जो पहली टेबल दे रखी है वो रैंडम वेरिएबल है x one zero one two और zero point four, zero point four and two, ये Probability Distribution की टेबल दी हुई है। हमें बताना ये करेक्ट है कि नहीं करेक्ट है। तो आपको क्या करना है, इधर देखो, एक्स तो कोई भी वैल्यू ले सकता है, प्रोबेबिलिटी एक्सक्यूज मी, प्रोबेबिलिटी का जो सम है वो कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो क्या प्रोबेबिलिटी का सम वन है?
Point four plus point four और टू, ये तो टू पॉइंट एट हो गया। इसका मतलब ये जो डिस्ट्रीब्यूशन दिया है ये रॉन्ग है, उसने यही पूछा है अभी सवाल में, ठीक है। नोट नहीं करो इसको। एक और सवाल करते हैं। एक वाई रैंडम वेरिएबल है और उसका Probability Distribution जो दिया है वो ये दिया हुआ है वन टू थ्री फाइव और zero point two, zero point three, zero point two and zero point two. Random variable can take any value. आप चेक करिए कि इसका सम कितना हो रहा है, जीरो, अच्छा हाँ, सबका सम कितना होना चाहिए, तो कितना हो रहा है जीरो पॉइंट नाइन हो गया, नहीं मामला बनेगा, समझ गए ना। इसका मतलब क्या हो जाएगा, हाँ नाइन, जीरो पॉइंट नाइन आ रहा है ये, इसका मतलब ये Probability Distribution भी करेक्ट नहीं है। समझ में आ गई इतनी बात। नेक्स्ट देखते हैं एक और। अब ये मत सोचना कि सर इसमें जो है आपने एक्स लिया, इसमें वाई, ये वेरिएबल है, मैं कुछ भी ले लूं, ठीक है। अब इसमें इन्होंने दे रखा है minus one, zero and one और zero point three, zero point four, zero point three. Random variable can take any value, so this can be negative, तो ये चलेगा, लेकिन नीचे का सम वन होना चाहिए। क्या वो वन है?
वन है, करेक्ट है।
वन है, यानी ये Probability Distribution correct है। इस तरह से दो नंबर का एक नंबर का सवाल इस पर भी आता है। क्लियर हो गया? एक ये वाला नोट कर लो और उसके नीचे लिख लेना कि the sum of the given probability should be one. तो नए क्वेश्चन में पी एक्स आई यानी प्रोबेबिलिटी, यही वाली चीज, उसको इस तरह से दिया one by two to the power I, where I गया one two three up to infinity, ठीक है। तो अब रैंडम वेरिएबल आपका कुछ भी होता रहे, प्रोबेबिलिटी आपको दी हुई है। रैंडम वेरिएबल कुछ भी होता रहे, प्रोबेबिलिटी आपको दी हुई है। चलिए
ये कभी वन के इक्वल होगा ही, वन से ज़्यादा ही चला जाए, कहीं इन्फिनिटी तक जाता है।
क्या कैसे देखते हैं। जब यहां वन रखोगे variable one, x one, x, जैसे वहां वन टू थ्री होता था ना, अभी कोई उसने नाम नहीं दिया one two three four, variable x one है, तो प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी वन बाई टू, आई की जगह वन रखा। जब आप टू रखोगे तो प्रोबेबिलिटी कितनी होगी वन बाई फोर, जब थ्री रखोगे तो प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, फिर फोर रखोगे तो सिक्सटीन, ऐसे करते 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 कहां तक, इन्फिनिटी। इन सब का सम करके हमें देखना है कि ये वन आ रहा है या कुछ और आ रहा है। क्लियर हो गई इतनी बात? अब देखते हैं जरा इन सब का सम। तो ये हो गया one by two plus one by two का स्क्वायर प्लस वन बाई टू का cube plus one by two to the power four up to infinity. इसका सम कैसे निकलेगा? जीपीए ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, और ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में जो फर्स्ट टर्म होता है वो ए होता है, यानी ए हो गया वन बाई टू। उसका फॉर्मूला क्या है? इनफाइनाइट टर्म्स का फॉर्मूला क्या है? A upon One minus R. A होता है फर्स्ट टर्म यानी कि वन बाई टू, और आर होता है कॉमन रेशो। कैसे निकलता है? बाद वाले से पहले वाले को डिवाइड कर दो तो वन बाई टू आएगा। वन बाई टू के स्क्वायर को वन बाई टू से डिवाइड करोगे तो वन बाई टू निकल के आएगा, यानी ए की वैल्यू भी वन बाई टू, are की वैल्यू भी वन बाई टू। तो सॉल्व करते हैं तो one by two upon one minus one by two, तो one by two upon one में से वन बाई टू गया तो फिर वन बाई टू, सॉल्व किया कितना आया वन, तो इनका सम कितना आ गया वन। इसका मतलब ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन करेक्ट। समझ गए? नोट करिए इसको, अच्छा सवाल है, ठीक है। तो अब इसमें देखो जो रैंडम वेरिएबल है वो क्या है? रैंडम वेरिएबल है number of heads minus number of tails. आपने छह कॉइन को साइमल्टेनियस टॉस किया है, या we can say कि हमने एक ही कॉइन को छह बार टॉस किया है। तो ऐसा होगा, ये नंबर ऑफ हेड, ये नंबर ऑफ टेल। आपने अगर मान लेते चलो छह कॉइन को एक साथ टॉस किया तो छह पे हेड आ सकता है, है ना? तो नंबर ऑफ हेड कितने हो सकते हैं? सिक्स हो सकते हैं। और नंबर ऑफ टेल उस केस में कितने होंगे? जीरो। तुमने टॉस किया, छह सिक्कों को एक साथ उछाला तो पांच बार हेड आ सकता है और एक बार टेल आ सकता है। इसी तरह चार बार हेड और दो बार टेल आ सकता है। इसी तरह तीन हेड और तीन टेल आ सकते हैं, दो हेड और चार टेल आ सकते हैं, एक हेड और पांच और जीरो हेड और सिक्स। ये समझ में आई बात इतनी सही है? अब z क्या है? जो वेरिएबल है रैंडम वेरिएबल, वो क्या है? Number of head minus number of tail. तो जो हमारा z है रैंडम वेरिएबल, जिसको अभी हमने x भी लिखा था, वो देखो अब क्या होगा, number of head minus number of tail. तो सिक्स माइनस जीरो कितना हो गया? सिक्स हो गया। फाइव माइनस वन कितना हो गया? फोर हो गया। फोर माइनस टू कितना हो गया? टू हो गया। थ्री माइनस थ्री कितना हो गया? जीरो। टू माइनस फोर कितना हो गया? माइनस टू हो गया। One minus five minus four हो गया। Zero minus six minus six हो गया। तो देखो ये रैंडम वेरिएबल की वैल्यू आ गई। इस सवाल में केवल list all possible values of Z, random variable की लिस्ट ही बनानी थी। तो देखो नेगेटिव आ गया कि नहीं आ गया? समझ गए आप लोग? नोट कर लो जल्दी से। Probability Distribution टेबल बनी हुई है, रैंडम वेरिएबल जीरो वन टू थ्री है और प्रोबेबिलिटी जो है वो k, k by two, k by four, k by eight है। पहले कह रहा है फाइंड के, कैसे निकलेगा बताओ?
तो सबको ऐड कर देंगे वन के इक्वल।
वन के बराबर होना चाहिए। रैंडम वेरिएबल ये जितनी प्रोबेबिलिटी है उस रैंडम वेरिएबल की, उनका सम कितना होना चाहिए? वन। तो सबसे पहले k plus k by two plus k by four plus k by eight is equal to one करेंगे आप लोग। तो यहाँ से k की वैल्यू आ जाएगी, मैं डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ, मेरे पास सॉल्ड है, एट बाई फिफ्टीन आ गया। कोई डाउट इसमें? अब आप इस टेबल को आइस, कोई कुछ कहना चाहता है ऑनलाइन वाले बच्चों?
ठीक है, चलिए अब इस प्रोबेबिलिटी टेबल को अगर हम लोग पूरा कर लें तो पूरा कर सकते हैं। X P X zero one two three. अब यहाँ पर के की वैल्यू एट बाई फिफ्टीन हो गई, यहाँ पे के बाई टू है तो एट बाई थर्टी हो गया, है ना, नहीं के के बाई टू, हाँ eight by thirty, K by four कितना हो गया, एट बाई सिक्सटी हो गया, और के बाई एट कितना हो गया, एट बाई वन ट्वेंटी हो गया। आप इसको थोड़ा और सॉल्व करके भी लिख लेना, वो आपकी मर्जी है। अब सेकंड पार्ट में पूछ रहा है प्रोबेबिलिटी बताइए x less than equal to two, यानी वो बात कर रहा है इन तीनों की, लेस देन टू, ये क्या, जब रैंडम वेरिएबल टू से छोटा या टू के बराबर, तो यही तीनों तो आएँगे, तो ये प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, बस इन तीनों को ऐड कर दीजिए, eight by fifteen plus eight by thirty plus eight by sixty. और अगर आपसे पूछ रहा है P x greater than two, तो उसमें तो केवल एक यही केस आया, इक्वल टू तो लगा नहीं है, तो उसका आंसर कितना हो जाएगा एक्स ग्रेटर देन टू का, एट बाई वन ट्वेंटी। समझ गए क्या हुआ बोलो, ठीक। अब सवाल में पूछा गया ये भी तो लिख दे जरा। पहला तो ये find the value of K, तो पहले तो हमें के निकालना है, तो अभी सबका सम वन आप नहीं कर पाओगे, सॉल्व नहीं होगा उससे। पहले इसका Probability Distribution टेबल बना लेते हैं हम लोग। एक्स बराबर zero one two three four, otherwise, otherwise यानी अब यहाँ कुछ भी होता रहे, फाइव सिक्स सेवन एट कुछ भी होता रहे, ठीक है ना। जब x बराबर जीरो है तो प्रोबेबिलिटी कितनी है, जीरो पॉइंट वन। जब x बराबर वन है तो k into one यानी कितना आ गया k। x बराबर टू है तो भी इसी फॉर्मूले से निकालना है, तो टू रखा तो टू के आ गया। x बराबर थ्री तो यहाँ रखिए x बराबर थ्री, तो five minus three two, two into K two K. X बराबर फोर तो फोर यहाँ रखा, five minus four one, one into K K. और उसके अलावा कुछ भी मान लो फाइव है तो जीरो है ना, सिक्स है तो कुछ भी है तो जीरो। अब आगे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आगे तो सब जीरो ही जीरो आने वाला है। इन सब का सम अगर वन होना है तो हम लोग केवल इतने का सम वन कर लें, क्योंकि आगे तो जीरो ही होने वाला है ना। तो ये हो गया zero point one plus K plus two K plus two K plus K is equal to one. इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो के की वैल्यू आ रही है जीरो पॉइंट वन फाइव। मेरे पास सॉल्व है तो मैंने लिख दिया। आपको समझ में आया कैसे निकली है ये वैल्यू? नोट करो जल्दी से, पॉज कर दो।
अब इसका पहला पार्ट के वो फाइंड कर लिया हम लोगों ने। सेकंड पार्ट में तीन है। What is the probability that you study at least two hours, कम से कम दो घंटे, यानी
दो घंटे तीन घंटे
हाँ दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, छह घंटे, हाँ कम से कम दो घंटे स्टडी करो।
सर एक्स
इसका मतलब हो गया x greater than equal to two.
Yes
तो x greater than equal to two वाले कौन से हैं?
दो के टू के
प्रोबेबिलिटी टू के plus two के है ना, प्लस के और प्लस जीरो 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 तो लिखना है, कोई मतलब नहीं है।
two K plus K
तो के की वैल्यू यहाँ डाल देना, जो आएगा वो आंसर हो जाएगा। एग्जैक्टली टू आवर्स, तो एग्जैक्टली टू आवर्स वाला ये है एक्स बराबर टू, कितना हो गया ये टू के। और एटमोस्ट टू यानी ज्यादा से ज्यादा दो घंटे, ज्यादा से ज्यादा कितने दो घंटे, यानी P X should be less than equal to two, यानी या तो जीरो घंटे करें या एक घंटे करें या दो घंटे करें।
ज़्यादा दो
तो इसमें क्या क्या प्लस हो जाएगा?
ज़ीरो पॉइंट वन के
हाँ ये हो जाएगा zero point one plus K plus two
के
two K yes sir
K, सही है ना, प्लस के प्लस टू के। यहाँ के की वैल्यू डाल देना, जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें कह रहे हैं जो रैंडम वेरिएबल है उसको डिफाइन कर दिया, वो क्या है, number of head in in three toss of a coin, यानी एक कॉइन को आप तीन बार टॉस करते हो तो जो नंबर ऑफ हेड है वो रैंडम वेरिएबल एक्स है। Find probability distribution, probability distribution मतलब टेबल बनानी है आपको, ठीक। तो अब आउटकम तो ये होता है जब आप एक कॉइन को तीन बार टॉस करते हैं। तो अगर मैं बात करूँगा एच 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 की, तो इसमें कितने हेड हैं?
three
तीन। एक्स क्या है?
Number of
number of
तो इसका रैंडम वेरिएबल क्या होगा?
P X equal to
three
Three, X is equal to three. तो x is equal to three का मतलब ये हो गया, समझ गए इतनी बात या नहीं?
yes
और x is equal to two का मतलब क्या क्या होगा? यानी दो हेड,
एक दो तीन
H H T T H H
बस यही आएँगे ना, देख लो कुछ छूटा तो नहीं। X is equal to one, one मतलब one head,
H T T T H T T H T T H
तीन आएँगे,
यस एक जीरो है
सही है। और x बराबर जीरो में क्या आएगा? नो हेड, यानी टी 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 आ गया, समझ में आ गया।
T T
x बराबर थ्री की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी?
one by one by eight
इसका पी एक्स कितना होगा? one by eight.
yes sir
इसका पी एक्स कितना होगा?
three by eight.
Three by eight.
Three by eight
इसका पी एक्स कितना होगा? Three by eight.
One by eight
इसका पी एक्स कितना होगा? One by eight. क्यों भाई ऑनलाइन वालों समझ में आया?
yes
बस अब इसकी एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनानी है, मैं यहाँ बना दे रहा हूँ, देख लो ध्यान से सब लोग। एक्स को वैल्यू क्या क्या दी गई है, थ्री जीरो से स्टार्ट करते हैं, चलो जीरो वन टू थ्री, तो जीरो वन टू थ्री, तो उनकी प्रोबेबिलिटी जो निकाली है वो लिख दो नीचे बस। तो जीरो वाले की प्रोबेबिलिटी कितनी निकाली है, वन बाई एट, और एक्स बराबर वन वाले की प्रोबेबिलिटी कितनी है, थ्री बाई एट, और एक्स बराबर टू वाले की प्रोबेबिलिटी कितनी है, थ्री बाई एट, और एक्स बराबर थ्री वाले की प्रोबेबिलिटी कितनी है, one by eight. This is your final answer. ठीक है, अब इसमें कह रहा है z क्या है, जो रैंडम वेरिएबल है वो number of head minus number of tail, जैसा अभी हमने पीछे किया था, उसमें छह बार टॉस किया गया था, यहाँ पर दो बार टॉस किया गया है। दो बार टॉस अगर करते हैं तो आउटकम क्या होते हैं,
Zero one two
हाँ वो तो होगा आउटकम, लेकिन पहले हमें लिखने चाहिए आउटकम क्या होते हैं, H H, H T, T H और टी टी, ये आउटकम होते हैं।
H T H T T H
ये नंबर ऑफ हेड है, नंबर ऑफ टेल है और रैंडम वेरिएबल z है, और z की वैल्यू क्या है, h minus T. तो आपने अगर एक कॉइन को दो बार टॉस किया तो हो सकता है दोनों बार क्या आ जाए, हेड आ जाए, और टेल तब कितनी बार आएगा, जीरो बार। एक बार हेड आ जाए, अगर एक बार हेड आया तो एक बार टेल आएगा, और अगर एक भी हेड ना आया तो दो बार, दोनों ही बार टेल आ गया तो जीरो हो गया। समझ में आ गई इतनी बात। अब इनका माइनस तो two minus zero zero one, two minus zero two, one minus one zero, zero minus two minus two, देखो रैंडम वेरिएबल माइनस में आ गया। ठीक, अब जरा इनकी प्रोबेबिलिटी है, डिस्ट्रीब्यूशन टेबल हमें बनानी है, आप बताइए खुद से। एक्स है ये और ये उसकी प्रोबेबिलिटी है। एक्स बराबर माइनस टू अगर है तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, एक्स बराबर माइनस टू का मतलब दोनों पे टेल, और दोनों पे टेल का मतलब ये, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई, वन बाई फोर। तो यहाँ क्या लिखेंगे, वन बाई फोर।
Tail उसने बोला है?
ना टेल बोला ना वो हेड बोला, एक कॉइन is toss twice और बोला है कि z क्या है, number of head minus number of tail. हमें इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी होती है। तो ये रैंडम वेरिएबल माइनस टू कब आया है,
जब टेल दो था
जब ये केस है जीरो हेड और दोनों टेल, तो वो यही तो हुआ, तो वो वन बाई फोर हो गई ना उसकी प्रोबेबिलिटी। अब इस ये जीरो कब आया, रैंडम वेरिएबल जीरो कब आया है, जब एक हेड और एक टेल, तो एक हेड एक टेल वाले ये दोनों केसेस हैं, हाँ तो टू बाई फोर हो गया वो, यानी कि वन बाई टू हो जाएगा।
one by four plus one by
चलो मैं टू बाई फोर ही लिख देता हूँ, ठीक। फिर अगला रैंडम वेरिएबल कितना है, टू, ये टू कब आया है, जब दोनों पे हेड आया, दोनों पे हेड यानी ये केस, यानी क्या बनेगा वन बाई टू। ये इसकी प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल हो गई। समझ में आ गया। इस चैप्टर में आज जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाना सीख रहे हैं। आगे जो मीन और वेरिएंस निकालना है वो इसी टेबल का निकलता है, बहुत आसान है, लेकिन ये टेबल बनानी आनी चाहिए।
देखिए क्वेश्चन में कह रहे हैं person toss a coin thrice, तीन बार टॉस करता है, तो मैंने वो लिख लिए सारे possible outcome. For each head he got two rupees, अगर उसका हेड आता है तो उसको दो रुपये मिलते हैं, यानी अगर ये केस होगा तो छः रुपये मिल जाएँगे उसको, सिक्स रुपीज़ मिल जाएँगे, क्योंकि तीन हेड है ना यहाँ पे। For each tail he lost rupees one point five, यानी अगर ये केस हो गया तो one point five plus one point five plus one point four point five का लॉस हो जाएगा यहाँ पर उसको। एक्स जो रैंडम वेरिएबल है वो क्या है, अमाउंट लॉस्ट और गॉट, उसको अमाउंट जो मिला या उसने खोया। List the element of X, जो रैंडम वेरिएबल है, जैसे अभी होता था ना zero one two three four, वो एक्स क्या क्या हो सकता है वो आपसे पूछा है। तो देखिए एक तो इसको देख लीजिए आप, इसका रैंडम वेरिएबल अगर हम निकालने चलें, यानी कि अगर एच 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 आया तो इसका रैंडम वेरिएबल क्या होगा, two into three is equal to six, सही है ना। अच्छा इसका रैंडम वेरिएबल जहाँ दो हेड है और एक टेल है, ये इन तीनों का रैंडम वेरिएबल सेम होगा कि नहीं होगा, क्योंकि दो हेड और एक टेल है, तो इसका जो रैंडम वेरिएबल होगा एच एच टी का या एच टी एच का या टी एच एच का, वो कितना होगा, तो टू इंटू टू, दो बार हेड आया ना, तो two into two four minus one point five, समझ, या ऐसे कर लो टू प्लस टू कर लो, है ना, तो कितना आया ये फोर माइनस वन पॉइंट फाइव यानी टू पॉइंट फाइव आ गया। क्लियर हो गया इतना। अगर एक हेड उसका आता है तो एक हेड वाला ये, ये और ये, तो इस केस में अगर उसका एक हेड आया तो एच टी टी का जो वेरिएबल होगा वही हमारा टी एच टी का वेरिएबल होगा, वही हमारा टी टी एच का वेरिएबल होगा। तो वेरिएबल कितना होगा, two plus two plus
Two into one point two plus
minus one point five and minus one point five, सही है ना इतना, क्लियर इतना, कितना आ जाएगा ये माइनस वन, ठीक, ये इसका रैंडम वेरिएबल हो गया। और फिर एक ये है, इसका रैंडम वेरिएबल क्या होगा, minus one point five minus one point five minus one point five, यानी कि माइनस का फोर पॉइंट फाइव। तो जो रैंडम वेरिएबल को आपको लिस्ट करना था वो लिस्टिंग क्या हो गई हमारी, six two point five minus one and minus four point five. समझ में आ गया? बोलो भी पुलकित, कोई डाउट है? चलो ठीक है, पॉज कर दो फिर। चलिए हमने दो कार्ड निकाले, 52 पैक्स, अ, 52 का पैक होता है ना, उसमें दो कार्ड्स निकालने हैं। आपको Probability Distribution बनाना है नंबर ऑफ एसेस का, है ना। अब एक्स क्या है हमारा, नंबर ऑफ एसेस, जिसका Probability Distribution बनाना होता है वही रैंडम वेरिएबल होता है। तो एक्स क्या है, नंबर ऑफ एसेस। तो जब आपने दो कार्ड निकाले तो एक्स की क्या क्या वैल्यू हो सकती है,
दो कार्ड निकाले।
Four by fifty two.
अरे भाई तुम तो ज़बरदस्ती, तुमने अभी दो कार्ड निकाले हैं बस, मैं ये पूछ रहा हूँ। तो x क्या है number of aces?
Two by thirteen.
अरे भाई तुम प्रोबेबिलिटी क्यों बता रहे हो, मैं प्रोबेबिलिटी पूछ ही नहीं रहा हूँ।
Two.
Two.
वो टू कब होगा, x की वैल्यू टू कब होगी?
जब दो
दो इस
जब दोनों एस निकलेंगे। चलो तो x की और कोई वैल्यू भी हो सकती है कि टू ही रहेगी बस?
वन भी हो सकती है।
यही रहेगा।
वन भी हो सकती है। तुमने दो पत्ते निकाले तो एक एस है और एक नॉन एस है, x बराबर वन, यहां तो इसका मतलब हो गया एस एंड एस, सही है ना? और यहां पर क्या हो गया एस एंड नॉन एस, सही है ना इतना? और ये भी हो सकता है कि zero, no ace, no ace, non ace, non ace, जो भी है। क्यों भाई? अब रैंडम वेरिएबल हो गया ये जीरो वन टू, इसका Probability Distribution टेबल बनाना है, नहीं प्रोबेबिलिटी। तो अगर दोनों ही पत्ते नो एस हों, एस नहीं है, तो प्रोबेबिलिटी क्या होगी इसकी? दो पत्ते निकाले वो कुछ भी हो सकते हैं, Free हैं आप, बताइए क्या प्रोबेबिलिटी होगी?
Yes sir. Two by fifty two.
Two one by fifty two into one by
पहला पत्ता जो आप निकालोगे जब वो कुछ भी हो सकता है, एक मिनट, लेकिन उसको नॉन एस होना जरूरी है, है ना?
Four by fifty two.
अच्छा थर्टीन हटा देंगे उसमें।
नहीं थर्टीन नहीं, चार एस होते हैं, तो चार हटा दीजिए, यानी forty eight by fifty two, समझ गए ना, नॉन एस के लिए।
हाँ अच्छा इस yes sir.
तो ये प्रोबेबिलिटी हुई forty eight by fifty two and forty seven by fifty one,
Yes sir.
दो निकाले हैं ना। ऑनलाइन वालों समझ में आया?
Yes sir.
या, या आप, अरे भाई इक्का नहीं निकालना है ना, एस नहीं निकालना है, तो चारों एस हटा दीजिए, यानी जो पत्ता निकलना चाहिए वो फोर्टी एट फेवरेबल कंडीशन है, तो फोर्टी एट बाई फिफ्टी to, और क्योंकि एक पत्ता आपने निकाल लिया तो आप बचे कितना फोर्टी सेवन, और इधर कितने बचे फिफ्टी वन, तो forty seven by fifty one, ठीक है ना। अब दूसरे तरीके से इसको अगर तुम्हें करना है तो तुम मुझे बताओ भाई, फोर्टी एट कार्ड्स में से दो निकलना चाहिए, कॉम्बिनेशन से करना है, तो forty eight C two upon
Fifty two
fifty two C two, दो कार्ड्स निकलने चाहिए, वो फोर्टी एट में से आने चाहिए, और टोटल केस ही होंगे कि फिफ्टी टू में से टू, समझ गए? अभी एक एस और दूसरा नॉन एस, समझ गए इतनी बात?
तीन एस निकालेंगे।
तो नहीं नहीं ऐसा नहीं, एक एस होने की क्या प्रोबेबिलिटी हो गई?
एक एस निकालेंगे।
एस होनी फोर बाई फिफ्टी टू।
एक ऐसे मिलेगा।
Four by fifty two.
Four by fifty two, very good. चलो इस पे आ जाओ, चलो दोनों एस वाला पहले कर लेते हैं, तब ये तुम्हें आराम समझ में आएगा। एक एस, पहले वाले एस की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई और दूसरे वाले की three by fifty one.
Four by fifty two into three by fifty one. Three by
या इसको कॉम्बिनेशन से करोगे तो जो दो एस निकलने चाहिए वो फोर सी टू, चार में से दो आने चाहिए, और यहां पर क्या होना चाहिए, फिफ्टी टू सी टू होना चाहिए। सही है कि नहीं? इतना नोट करो पहले जल्दी से, पॉज कर दो। चलिए अब यहां पर एक एस, तो एक एस एक नॉन एस है ना, तो जो तुम पत्ता निकालो वो एस निकले, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, फोर बाई फिफ्टी टू, और फिर नॉन एस के लिए कितनी होगी, वो बाकी वाले फोर्टी एट में से आना चाहिए, है ना, forty eight by fifty one, क्योंकि एक पत्ता तो कम हो गया ना, समझ में आया। पहला एस होना चाहिए तो एक एक का होने की फोर बाई फिफ्टी टू, दूसरा नॉन एस होना चाहिए, नॉन एस वाले पत्ते कितने हैं, forty eight divide by fifty one, तो ये कितना हो गया, four by fifty two multiplied by forty eight by fifty one. या वैसे करना चाहेंगे तो ये हो जाएगा चार इक्के में से एक इक्का आना चाहिए, फोर सी वन, और रिमेनिंग जो है वो पत्ता आना चाहिए वो फोर्टी एट में से, तो फोर्टी एट सी वन और divided by fifty two C two, ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये इसकी प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बन गई। पॉज कर दो। तो बच्चों इसमें जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का मीन और वेरिएंस है। तो जैसे स्टैट्स में हम लोग Mean Variance निकालते थे उसी तरीके से यहाँ पे भी निकालना है। मीन का फॉर्मूला ये है sigma P I X I, इसको म्यू से भी डिनोट करते हैं और ई एक्स से भी करते हैं। और वेरिएंस यानी कि सिग्मा एक्स, सिग्मा स्क्वायर का फॉर्मूला है sigma P I X I square minus sigma P I X I का होल स्क्वायर। अब ये कैसे होता है तो एक क्वेश्चन के थ्रू समझ लेते हैं, बड़ा आसान है। तो इसमें पहले इस हॉरिजॉन्टल टेबल, अच्छा ये टेबल या तो बनी हुई मिलेगी या आपको बनाना पड़ेगा। बनाना मैंने अभी आपको सिखाया है रैंडम वेरिएबल की टेबल। तो सवाल एक्चुअली ऐसा ही आएगा, पहले तुम्हें टेबल बनानी पड़ेगी उसके बाद ये सब निकालना पड़ेगा। वो कंप्लीट सवाल यही है। अब देखते हैं ज़रा इसको कैसे करना है, बहुत आसान है। यहाँ पर x की वैल्यू, यहाँ पी एक्स की वैल्यू, तो x की वैल्यू कितनी है बच्चों, टू थ्री फोर, और प्रोबेबिलिटी की वैल्यू जीरो पॉइंट टू है, जीरो पॉइंट फाइव है और जीरो पॉइंट थ्री है। अब हमें देखो इस फॉर्मूले में क्या चाहिए, p into x, तो p into x कर दीजिए यानी this into this, तो ये हो गया P X, P I X I यानी कि पी एक्स। आप पी आई एक्स आई लिख लीजिए। पी आई एक्स आई का मतलब है P one X one, P two X two, P three X three, तो ये हो गया ना पी वन एक्स वन, कितना आया जीरो पॉइंट फोर, कितना आया वन पॉइंट फाइव, कितना आया वन पॉइंट टू। और इनको अगर हम समअप कर देंगे तो क्या आ जाएगा sigma P I X I, तो समअप कर दीजिए तो टू पॉइंट थ्री पॉइंट वन आ गया ये।
ठीक है, देखिए पहला आंसर आ गया आपसे। इसमें सबसे पहले इस सवाल में पूछा गया मीन, ये लीजिए मीन आ गया इस फॉर्मूले से, कोई दिक्कत? मेन मुद्दा क्या है, ये टेबल तैयार करना जो हम लोग अभी तक सीख रहे थे। उसका तो फॉर्मूला बेस्ड खेल है। उसके बाद आपसे वेरिएंस पूछ लिया, तो वेरिएंस में आपको क्या चाहिए, देखिए पी आई एक्स आई का sigma P I X I का होल स्क्वायर, तो वो तो ये है ना sigma P I X I, तो होल स्क्वायर तो 3.1 का होल स्क्वायर हो गया, वो वैल्यू तो आ गई। ये वैल्यू चाहिए पी आई एक्स आई, तो पहले एक्स का स्क्वायर करना पड़ेगा तुमको, ये एक्स आई स्क्वायर है ना, तो एक्स आई स्क्वायर करना पड़ेगा। एक्स आई स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर, तो टू टू ज़ा फोर, थ्री सॉरी टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। अब इसकी P I X I square करना है हमें, P I X I square यानी कि इसकी और इसकी, हाँ इसकी और इसकी मल्टीप्लाई करनी है हमें, ठीक। तो point two into point four zero point eight, point five into nine कितना हो गया फोर पॉइंट फाइव, और ये हो गया फोर पॉइंट एट, समझ गए। और इसका सम अप कर देंगे तो ये हो जाएगा, सही है। तो ये हो जाएगा हमारा नाइन पॉइंट थ्री और पॉइंट टेन पॉइंट वन हो जाएगा। चेक भी कर लेते हैं इसको, हाँ बिल्कुल सही है, टेन पॉइंट वन हो जाएगा इसका सम। तो ये वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, टेन पॉइंट वन माइनस ये कितना आ गई थ्री पॉइंट वन का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करके जो आएगा वो वेरिएंस आ जाएगा। कोई दिक्कत इसमें ऑनलाइन वालों?
No sir, no problem.
बोलिए आयशा, पॉज कर।